आज मनों बात करने वाले हैं NCRT के एलग्ट्रोकेमिस्ट्री का इंटेक्स 3.10 यानि कि दसमें सवाल के बारे बात करेंगे एलग्ट्रोकेमिस्ट्री 12th क्लास का है if a current of 0.5 ampere flows through a wire for 2 hours यानि कि अगर एक wire के through में अगर इस wire के इस area से 0.5 ampere का current जो है 2 hours के लिए pass किये जाए तो ये बताना ये है कि इतने देड़ में कितने electrons flow कर जाएंगे इस wire से तो कितने electron flow करेंगे वो तो depend करता है electron के charge पर electron का चार्ज होता है 1.602 यानि कि 1.6 ही लिखते हैं into 10 to the power minus 19 कुलम भी ये electron का charge होता है अब यानि कि एक electron इतने charge को लेकि दोड़ेगा सवाल ये है कि अगर हमें निकल जाए कि total charge कितना पास हुआ दो घंटे में तो आराम से ये निकल जाए कितने electron पास हुए तो बड़ी आसानी के साथ हम लोग जो यहां पर सवाल करने जाड़े हैं ध्यान दीजेगा यहां पर सवाल क्या है कि दो घंटे में दो घंटे तक पास किया गया 0.5 MPR करेंट को तो हम लोग जानते हैं कि करेंट क्या होता है total charge पास पर यूनित टाइम इलक्री करेंट कहलाता है तो यहां से q बराबड क्या हो जाएगा I x T charge हो गया Q, I electric current T time हो गया. तो यहाँ पर I का वमान है 0.5 A time जो हमारे पास है, यह second में हो चाहिए, time two hours है. तो two, एक आवर में कितना होता है? तो एक आवर में 3600 यहाँ पर second होता है, एक आवर में यहाँ पर 3600 second होता है, दो आवर current पास किया है मनें कि 3600, गुना दो बाहत्तर सु सकेंड पास करेगा बाहत्तर सो फिर यहाँ पर 0.5 से मल्टिप्लाय होगा तो 0.5 यानि आधा कर देंगे बाहत्तर सुगा तो फिर से यह 3600 कुलंब चार्ज हमारा हो जाएगा तो यहाँ पर टोडल चार्ज कितना हो गया 3600 कुलंब हो गया यह टोटल चार्ज हो गया जो दो घंटे में पास हुआ है अब यानि कि दो घंटे में इस से 3600 कुलंब चार्ज पास हुआ है तो कितने इलक्ट्रोंब पास हुए तो प्याड़े बच्चों ली नो 1.6 इंटो 10 तुरी पावर माइनस 19 कुलंब is equivalent to is equivalent to how much electron to one electron and therefore one कुलंब charge is equivalent to how many electron 1 by 6 1.6 10 तुरी पावर माइनस 19 electrons and so 3600 कुलंब charge की बात करें is equivalent to how many electrons to 1 by 1.6 10 तुरी पावर माइनस 19 गुना 3600 कर देंगे यहाँ पर तो यह हुमारा हो जाएगा 3600 but 1.6 इंटो 10 तुरी पावर 19 हो जाएगा यहाँ पर कुछ नहीं करना है आपको यह 3.6 कर दना है 3.0 इसमें मिला दीजिए तो यह 3.6 by 1.6 रहा जाएगा इंटो 10 तुरी पावर 22 हो जाएगा यह डिवाइड करने के बाद लगवग फाइनल में आंसर आएगा 2.46 यह अप्रॉक्सिमेटली 2.5 इंटो 10 तुरी पावर 22 इलक्ट्रॉन के यह एक्विवालेंट आंसर आएगा तो आई होप आपको यहाँ पर यह सवाल बहुत ही आसान सा सवाल था बहुत ही पैरा सवाल था तो हमें यहाँ पता करने थे नंबर आफ इलक्ट्रॉन कितने पास हुए है तो हमने पहले पता लगा ले कि टोटल कितना चार्ज पास हुआ है 2 घंटे में और हमने यहाँ पर चार्ज को करके हमने पता लगा लिया कितने चार्ज में कितने इलक्ट्रॉन पास हुए यंगति इलक्ट्रॉन का अंसर यह हमारा आया है तो आई होब आपको यह सवाल समझ में आया होगा वीडियो पसंद भी आया होगा तो लाइक जरूर कड़िएगा ठीक है चनल पर नए कर दो किस दो दो किसे दो टूर लगा कर सकते हैँ तो यह जूर की इलक्ट्ट कर दो लाइक है।